नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कौन सी सात चीजों के बिना आपका करवा चौथ का व्रत अधूरा रह सकता है। जी हाँ, अखंड सौभाग्य के लिए किया जाने वाला करवा चौथ का व्रत 17 अक्टूबर को है। हर व्रत के अपने नियम होते हैं जिनका पालन करना जरूरी है। इसके साथ ही व्रत से जुड़े हुए कुछ रिवाज होते हैं। इसी तरह से करवा चौथ के भी कुछ नियम और रिवाज हैं जिनका पालन करना चाहिए और इसके बिना व्रत अधूरा माना जाता है। तो आइए दिखाते हैं आपको पंडित अरुण कुमार मिश्रा शास्त्री जी क्या कहते हैं करवा चौथ से जुड़े हुए नियम और रिवाज के बारे में। तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, जिससे कि आपको नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सरगी के उपहार की। सरगी से करवा चौथ का व्रत शुरू होता है। हर सास अपनी बहू को सरगी देती है, व्रत पूर्ण होने का आशीर्वाद देती है। सरगी में मिठाई, फल, ये सब इस्तेमाल होता है। सूर्योदय के समय बहू व्रत से पहले खाती है, जिससे पूरे दिन उसे ऊर्जा मिलती है ताकि वो व्रत आसानी से पूरा कर पाए। निर्जला व्रत रखा जाता है। करवा चौथ का व्रत निर्जला रखा जाता है। व्रत रखने वाले व्यक्ति को पूरे दिन कुछ भी खाना पीना नहीं होता, जल भी नहीं पीना होता है और कठोर व्रत से माता गौरी और भगवान शिव को प्रसन्न करने का प्रयास किया जाता है ताकि अखंड सुहाग और सुखी दाम्पत्य जीवन का आशीर्वाद मिले। गर्भवती स्त्रियां, बीमार स्त्री और स्तनपान करने वाली महिलाएं दूध, चाय और जल ग्रहण कर सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों, आपको बता दें कि करवा चौथ के व्रत में सुबह से ही गणेश भगवान, भगवान शिव और माता गौरी की पूजा की जाती है ताकि अखंड सौभाग्य, यश और कीर्ति प्राप्त हो सके। पूजा में माता गौरी और भगवान शिव के मंत्रों का जाप किया जाता है। करवा चौथ में पूजा के लिए शुभ पीली मिट्टी से शिव, गौरी और गणेश की मूर्ति बनाई जाती है। फिर उन्हें चौकी पर लाल वस्त्र बिछाकर स्थापित किया जाता है। माता गौरी को सिंदूर, बिंदी, चुन्नी, भगवान शिव को चंदन, पुष्प, वस्त्र पहनाया जाता है। गणेश जी को उनकी गोद में बिठाया जाता है। कई जगहों पर दीवार पर एक गेरू से फलक बनाकर चावल, हल्दी के आटे को मिलाकर करवा चौथ का चित्र चिपकाया जाता है। और फिर दूसरे दिन करवा चौथ की पूजा संपन्न होने के बाद घी और पिसी हुई चीनी यानी कि बूरे का भोग लगाकर विसर्जित किया जाता है। करवा चौथ की कथा का श्रवण, जी हाँ, दिन में पूजा की तैयारी के बाद शाम को महिलाएं एक जगह एकत्रित होती हैं और पंडित से करवा चौथ यानी कि करवा माता की कथा सुनती हैं। पांचवा है थाली फेरना। करवा चौथ की कथा सुनने के बाद सभी महिलाएं सात बार थाली फेरती हैं। थाली में वही सामान, पूजा सामग्री रखती हैं जो बयाने में सास को दिया जाएगा। पूजा के बाद सास के पैर छूकर बयाना भेंट रूप में उनको दिया जाता है। इसके अलावा करवे और लोटे को सात बार फेरा जाता है। तात्पर्य है कि घर की स्त्रियों में परस्पर प्रेम और स्नेह का बंधन है। साथ मिलकर पूजा करनी चाहिए और कहानी सुनने के बाद दो दो महिलाएं अपने करवे सात बार फेरती हैं।
जिससे घर में प्रेम संबंध मजबूत होता है। और सातवीं बात है कि किसी का अपमान ना करें। जी हाँ, व्रत करने वाली महिलाओं को अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए और घर में किसी बड़े का अपमान नहीं करना चाहिए। करवा चौथ व्रत के दिन महिलाओं को अपने पति से झगड़ा नहीं करना चाहिए। झगड़ा करने से व्रत का फल नहीं मिलेगा। साथ ही नुकीली चीजों के इस्तेमाल से बचें, सुई धागे का काम ना करें, कढ़ाई, सिलाई, बटन टाकने का काम इस दिन ना करें तो अच्छा है। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमें ज़रूर बताइए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए देखते रहिए chamatkari totke.